Welcome to Manipal Hospitals. Wish you a good day professionally and personally. आज की चर्चा का विषय मैंने सोचा है, एक बड़ा ही कॉमन सा क्वेश्चन हर बार पुटअप होता है, pregnancy में एक्सरसाइज करना चाहिए या नहीं, और यदि करना चाहिए तो क्यों और कैसे और कितनी। अभी इतने सारे क, तो मैंने सोचा आज इसी बारे में बात की जाए। आप सब जानते हैं pregnancy तो एक नेचुरल अकरेंस है। अब एक्सरसाइज यदि pregnancy में करते हैं तो उसका क्या फ़ायदा है? यदि हम pregnancy में एक्सरसाइज करेंगे तो हमारा muscle tone इम्प्रूव होता है, हमारी ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटी जो ब्लड की है वो इम्प्रूव होती है, और उसकी इम्पॉर्टेंस हमें कोविड ने बहुत अच्छे से समझा दी जाती समझा दी है। Pregnancy पता लगते ही आप एक्सरसाइज कर सकते हैं, थ्रू आउट pregnancy मेंटेन कर सकते हैं और डिलीवरी के बाद भी उसको कंटिन्यू रख सकते हैं। इस तरह जब आप अपना बॉडी स्ट्रेंथ बिल्डअप करते हैं तो आपको डिलीवरी के टाइम पर, पर्टिकुलरली जब आपकी वेजाइनल डिलीवरी प्लान्ड हो, उसमें आपके सब लेबर फेसेस कट शॉर्ट हो जाते हैं और आप बहुत आराम से कॉपरेट कर पाते हैं, एग्जर्ट कर पाते हैं। यदि सिजेरियन डिलीवरी होती है तो आपकी पोस्ट ऑपरेटिव recovery बहुत अच्छी होती है क्योंकि आपकी बॉडी टोन्ड अप है। जब इतनी अच्छी बातें हैं तो हम क्यों नहीं करते pregnancy में एक्सरसाइज? देखिए, pregnancy में फिज़िकल चेंजेस भी आती हैं और फंक्शनल चेंजेस भी आती हैं। फंक्शनल का मतलब फिजियोलॉजिकल चेंजेस, आपके ब्लड वॉल्यूम में, हार्ट बीट में, सब चीज़ों में चेंजेस आती हैं, जिसके कारण आपको एक्सरसाइज करने के लिए ज़्यादा एफर्ट्स करने पड़ते हैं या नॉन प्रेग्नेंट स्टेट के कंपैरिजन में थोड़ा सा दिक्कत होती है। एग्जाम्पल के तौर पे वेट गेन हो रहा है, सारे जॉइंट्स हार्मोन्स के इन्फ्लुएंस में लेक्स हो जाते हैं, लंबर लॉर्डोसिस होता है क्योंकि इंटीरियर बल्ज आता है एब्डोमेन पर तो वर्टिब्रल कॉलम पीछे से लॉर्डोसिस में चला जाता है। फिर इंटीरियर बल्ज के कारण आपकी बॉडी वेट की लाइन ऑफ ग्रेविटी शिफ्ट हो जाती है। तो वही एक्सरसाइज जो आप नॉन प्रेग्नेंट स्टेट में कर रहे थे उसको करने के लिए pregnancy में आपको ज़्यादा एनर्जी एक्सपेंडिचर करना पड़ता है। इसके बावजूद ये एडवाइजेबल है कि आप pregnancy में एक्सरसाइज करें। उस pregnancy की बात हम आज कर रहे हैं जिसमें कोई मेडिकल कोमॉर्बिडिटी नहीं है। अब एक्सरसाइज करना है ये आपने तय कर लिया, फिर कौन सी एक्सरसाइज करना चाहिए? एक्सरसाइजेज मोटे तौर से दो तरह की होती हैं, weight bearing and non weight bearing. Pregnancy में आपको non-weight bearing exercise करना है। आप लो-impact एरोबिक्स भी कर सकते हैं। ये किस लिए किया जा रहा है कि इसमें ग्लूकोज यूटिलाइजेशन बढ़ जाता है, ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटी नॉन वेट के कंपैरिजन में बढ़ जाती है और आपका इफ़र्ट कम लगता है। Non-weight-bearing में बेस्ट हमारे कंडीशंस में साइकिलिंग एंड स्विमिंग है, stationary cycling, cycling and swimming है। लो-impact एरोबिक्स आपको हमेशा किसी ट्रेनर के साथ ही करना पड़ेगा। जब आप इस तरह से एक्सरसाइज करते हैं तो आपकी बॉडी पर तो इसका इफ़ेक्ट आता ही है, बेबी पर कोई इफ़ेक्ट आता है? बेबी पर कोई एडवर्स इम्पैक्ट नहीं आता। केवल इतना कि जब आप एक्सरसाइज कर रहे हैं उस समय बेबी के दिल की धड़कन कम या अधिक ट्रांसिएंटली हो सकती है, फिर वो सेटल डाउन हो जाती है, लेकिन बेबी को भी एक पॉजिटिव फील मिलता है और वो बाद में आपको thank you बोल सकता है। अब एक्सरसाइज आप कर रहे हैं तो उसकी लिमिट क्या है? यदि हम ऐसी pregnancy लेते हैं जिसमें कोई कोमॉर्बिडिटी नहीं है तो जो रिकमेंडेशंस हैं वो कहते हैं कि आपको 30 minutes per day for 5 days in a week करना है, मॉडरेट एक्सरसाइज करना है, सीवियर एक्सरसाइज या स्ट्रेनुअस एक्सरसाइज नहीं करना है। फिर इस 30 मिनट्स को भी आप धीरे-धीरे बिल्डअप करेंगे, 15 मिनट्स, 20 मिनट्स, 25 मिनट्स, 30 मिनट्स ऐसे, और स्लो मोशन में ग्रेजुअल करना है। एक एग्जाम्पल बटरफ्लाई का देती हूँ। बटरफ्लाई करने के लिए या स्क्वाट्स करने के लिए आप बहुत रिपीटेडली बहुत फास्ट करते हैं, उसमें आप मसल को हार्म करते हैं। आपको स्लो एंड ग्रेजुअल मूवमेंट्स करना है क्योंकि बेसिकली आपको muscle tone बिल्डअप करनी है। फिर कब आपको एक्सरसाइज रोक देना है या कब कहेंगे आप कि ये एक्सरसाइज आपके लिए स्ट्रेनुअस है या ये आपको इतना नहीं करना है, इसके कट ऑफ लाइन बनाने के लिए आपको ये ध्यान रखना है कि जब आप एक्सरसाइजेस कर रहे हैं तो आपको खुद को पैल्पिटेशन नहीं होना चाहिए, आपकी धड़कन 140 से ऊपर नहीं जानी चाहिए, ब्रेथलेसनेस नहीं होना चाहिए, दम नहीं भरना चाहिए, सांस नहीं फूलना चाहिए। यदि आपको ब्लीडिंग हो जाती है, वाटरी डिस्चार्ज हो जाता है, क्रैम्प्स आते हैं या पेन आता है, तो ये सब इंडिकेशंस हैं कि आप अपनी वो कट ऑफ लिमिट है उसके बियॉन्ड ना करें। उस समय तो एक्सरसाइज बंद ही कर दें, पर आगे से जब भी करते हैं तो आपको उस लाइन के इधर रहना है और फिर डॉक्टर से बात करके तब अपना एक्सरसाइज फिर से शुरू करना है। देखिए ना, pregnancy कितनी अच्छी अपॉर्चुनिटी है, कितनी अच्छी विंडो है जिसमें आप हमारे पास रेगुलर आते हैं, हम आपकी counselling करते हैं और आप भी चाहे मन से चाहे बिना मन से एक रेगुलर लाइफस्टाइल को अपनाने की कोशिश करते हैं, जैसे डाइट है, एक्सरसाइज है, रेगुलर रूटीन है। इस तरह pregnancy हमको एक हेल्दी लाइफस्टाइल की ओर ले जाती है और शायद हमें आदत डालती है जो हम बाद में भी मेंटेन कर सकते हैं और अपनी और अपने आने वाली जनरेशन की हेल्थ का ध्यान रख सकते हैं। धन्यवाद।